So welcome back to the channel guys. आज हमारे सामने है Tata Nexon E V, next generation Nexon का ई वी वेरिएंट आपके सामने इस टाइम पे है। ये इसका creative plus model है, काफ़ी यूनिक फीचर्स के साथ आता है। सबसे पहले तो मैं आपको इसका एक एंट्री फीचर दिखाना चाहता हूँ। तो अगर सबसे पहले मैं बात करूँ एक इसका प्रीमियम फीचर की, तो कुछ आपको ये जो स्टाइलिंग मिलती है ना गाड़ी के अंदर लॉक अनलॉक करने पे, तो बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे किसी एक टेस्ला कार के अंदर आ गए हों। और इंडियन टेस्ला टाटा ने इस टाइम पे बना दी है। रियलिटी में टाटा नेक्सॉन एक नए वर्जन, नए अवतार के सामने साथ में आई है। प्राइसिंग की अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो चौदह लाख से स्टार्ट होती है एक्स शोरूम और उन्नीस लाख नाइन्टी फाइव थाउजेंड तक ये जाती है। और ऑन रोड के प्राइसिंग अलग अलग स्टेट में, अलग अलग सिटीज़ में वैरी करते हैं, तो इसलिए मैं वो नहीं अभी बता रहा आपको। बट फिलहाल अगर मैं बात करूँ एक्स शोरूम प्राइजेस की, तो मैंने एक्स शोरूम प्राइजेस आपको यहाँ पे डिस्क्लोज़ कर दी हैं गाड़ी के। काफ़ी एक अच्छा एक इंट्रैक्शन ये कार देती है लॉक अनलॉक करने पे। सबसे पहले अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो दो इसके अंदर मॉडल्स आते हैं। एक आता है इसके अंदर लॉन्ग रेंज वाला, एक आता है मीडियम रेंज वाला। लॉन्ग रेंज वाले में आपको फोर ट्वेंटी फाइव किलोमीटर्स की रेंज मिलती है और मीडियम रेंज में आपको थ्री ट्वेंटी फाइव किलोमीटर्स की रेंज मिलती है। रेंज का मेजरली फ़र्क है और बैटरी किलोवाट का। मीडियम रेंज में आपको थर्टी किलोवाट की बैटरी मिलती है और वहीं आप लॉन्ग रेंज में चले जाएंगे तो फोर्टी किलोवाट की बैटरी आपको देखने को मिलेगी। ये जो सामने खड़ा है ये लॉन्ग रेंज वाला मॉडल स्पेसिफिकली खड़ा है। और इसमें अगर यहाँ पे मैं बताऊँ आपको तो जो इंजन तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा नहीं पर्सनली, तो यहाँ पे आपको ये मोटर जो आपको सिस्टम है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी एफिशिएंट है अपने आप में। डॉट ई वी करके आपको यहाँ पे बैजिंग भी मिलेगी। एज सच कोई इंसुलेशंस नहीं मिलती हैं क्योंकि कैबिन ऑलरेडी साइलेंट है, बट इन्होंने तब भी इंसुलेशंस यहाँ पे पैड्स डाल रखे हैं टायर के ऊपर कि एटलीस्ट रोड नॉइस कम से कम आए गाड़ी के अंदर। तो वो चीज़ दोनों साइड ही यहाँ पे कर रखी है कार ने, का, का टाटा ने अपनी तरफ से। तो वो चीज़ काफ़ी ही ज़्यादा अट्रैक्टिव बना देती है गाड़ी को। और इस जो डोर, ये जो हुड का हिंज है ना, इसके अंदर भी इन्होंने कुछ तो किया है जिसकी वजह से इसको उठाने में ना काफ़ी ही ज़्यादा आसानी हो रही है। भारी सा नहीं लग रहा, जैसे वज़न जो उसका वेट है वो सीधा हाथ पे आ रहा हो, ऐसा कुछ फील नहीं हो रहा है पर्सनली। तो वो चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। अगर मैं इसके हॉर्स पावर और टॉर्क की यहाँ पे बात करूँ तो एक सौ पैंतालीस एन एम का, एक सौ पैंतालीस बी एच पी और दो सौ पंद्रह एन एम का यहाँ पे आपको टॉर्क मिलता है। तो लॉन्ग रेंज में ये फ़ायदा आपको पर्सनली देखने को मिलेगा। और सेम जो मीडियम रेंज वाली गाड़ी है उसमें आपका जो हॉर्स पावर है वो थोड़ी कम हो जाएगी, क्योंकि भाई गाड़ी की रेंज जब उन्हें कम करनी है, एक प्राइस पॉइंट उन्हें कम करना है, तो उनको फिर जो हॉर्स पावर है वो कम करनी पड़ेगी। टॉर्क ले, जो लेवल्स हैं वो दोनों गाड़ियों में सेम ही हैं, तो वो ज़्यादा आपको मैटर नहीं करेगा। स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट लुक से। फ्रंट लुक अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो पहली बात तो आपको मैंने अभी भी स्टार्टिंग में इसका एक फ़ीचर दिखाया जो दोनों इंडिकेटर्स एक दूसरे को ज्वाइन करते हैं और वाइट कलर के एम्बर लाइट के अंदर, तो वो चीज़ काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव और अट्रैक्टिव लगती है। टाटा का बहुत सुंदर लोगो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। नीचे अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो आपको कैमरा मिल जाएगा, दो आपको फ्रंट पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। नीचे की तरफ काफ़ी ही शानदार इन्होंने ग्रिलिंग रखी है जो काफ़ी ही ज़्यादा अच्छी लगती है। अगर आप यहाँ देखें तो हेडलाइट के नीचे की तरफ जो एक टेक्सचराइज्ड कॉम्बिनेशन दे रही है गाड़ी को और एक काफ़ी अच्छा लुक गाड़ी के अंदर निकाल रही हैं। यहाँ मैं नीचे अगर बात करूँ तो आपको प्रोजेक्टर बेस्ड आपको फॉग लैम्प और हेडलैम्प्स दोनों ही यहीं पे मिल जाएंगे। दोनों के दोनों एल ई डी हैं, तो आपको एक अच्छा रोड पे व्यू मिलेगा, साथ ही साथ एक थ्रो मिलेगा जिसके थ्रू आप विजिबिलिटी आराम से ये गाड़ी चल सकती है रोड पे रात के टाइम पे, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी टाटा की तरफ से। ये चीज़ काफ़ी ही ज़्यादा सही है। बाकी अगर एक बार मैं जला के भी आपको दिखाऊँ, क्योंकि की हमें यहाँ पे इसके अंदर कुछ ऐसी मिल जाती है। अगर हम की की तरफ देखें भी तो कुछ चाबी हमें दोनों चाबियाँ ऐसी ही मिलती हैं जिसके अंदर हमें एक हेडलैम्प्स करके फीचर मिलता है। तो अगर आप यहाँ देखें तो कितना ही शानदार ये लुक दे रही है गाड़ी। रियलिटी में बहुत ही ज़्यादा शानदार यहाँ पे आपको लुकिंग मिल जाती है टाटा नेक्सॉन के अंदर, जो एक काफ़ी ही ज़्यादा अच्छा लुक आपको ऑफर कर रही है। और रियलिटी में एक फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन ज़रूर से आपको मिल जाता है। अगर आप यहाँ पे दोबारा प्रेस करूँगा मैं उसको तो दोबारा ये जल जाएंगे। तो रियलिटी में काफ़ी अच्छा ये फीचर है और साथ ही साथ एक अच्छा लुक नेक्सॉन के अंदर टाटा ने डाला है। फ्रंट लुक तो यही हो गया। साइड लुक से अगर हमें मैं बात करूं तो मेजर चेंजेस में सबसे पहले तो मैं आपको इसका अलॉय व्हील दिखाना चाहता हूं, जो काफ़ी ही एक अच्छा डिज़ाइन में यहाँ पे रखा है। पर्सनली ये दूर से एक अलॉय व्हील कम फ्लेक्स व्हील ज़्यादा लगता है, स्टील व्हील ज़्यादा लगता है, बट रियलिटी में एक ये प्रॉपर अलॉय व्हील है दो सौ पंद्रह साठ आर सोलह की प्रोफाइल के साथ। रेगुलर नेक्सॉन जो पेट्रोल और डीजल वेरिएंट्स हैं उनमें भी यही अलॉय व्हील, यही टायर साइज़ आ रहा है, तो आपको कोई भी स्पेशलिटी नहीं मिलेगी टायर साइज़ में कि अगर आप एक ई वी ले रहे हैं तो उसका डिज़ाइन लैंग्वेज अलग होगा। अलॉय व्हील का मैं बात करूँ कुछ चेंजेस होंगे तो वो एज सच कोई चेंजेस नहीं रखे गए हैं। फ्रंट में डिस्क ब्रेक, रियर में भी आपको यहाँ पे डिस्क ब्रेक का प्रोविज़न कर दिया गया है, क्योंकि इलेक्ट्रिक है, पावर ज़्यादा है, तो आपको कहीं ना कहीं एक अच्छी ब्रेकिंग चाहिए होगी गाड़ी के अंदर, तो वो चीज़ यहाँ पे क्लियरली आपको दिख जाती है। यहाँ मैं अगर बात करूँ चार्जिंग सॉकेट्स की सबसे पहले, तो आपको यहाँ पे दो पोर्ट्स दे रखे हैं। ऊपर वाला जो पोर्ट है वो बाहर अगर आपको गाड़ी चार्ज करनी हो तो आप फास्ट चार्जिंग में लगा सकते हैं, घर में चार्ज करने के लिए नीचे वाला पोर्ट है। सेवन पॉइंट टू किलोवाट का आपको यहाँ पे स्टैंडर्ड पोर्ट जो चार्जिंग सिस्टम है वो यहाँ पे आप देखने को मिलेगा। जो पंद्रह एम्पियर का चार्जिंग सिस्टम था वो हटा दिया गया है, वो आप ले सकते हैं पर्सनली, बट फ़िलहाल अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो आपको पंद्रह वॉट का पंद्रह एम्पियर का हटाकर अब सेवन पॉइंट टू किलोवाट का चार्जिंग जो सिस्टम है वो दे दिया जाता है चार्जर एज अ स्टैंडर्ड मैं चार्जिंग सिस्टम कहूँ आपको, जो चार्जर इसके साथ मिलता है वो, और वो काफ़ी ही ज़्यादा एफिशिएंटली चार्ज करता है गाड़ी को और काफ़ी जल्दी चार्ज कर देता है। अराउंड लॉन्ग व्हील बेस को, लॉन्ग रेंज वाले जो वेरिएंट है उसको ये छः घंटे में चार्ज करता है, और उसको अपना जो मीडियम रेंज वाला वेरिएंट है उसको ये साढ़े चार घंटे में चार्ज कर देता है, टेन परसेंट से हंड्रेड परसेंट। तो वो चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना। बाकी फास्ट चार्जिंग में फिफ्टी सिक्स मिनट्स में दोनों ही गाड़ियाँ चार्ज हो जाती हैं, तो वो चीज़ काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हो जाती है। पुरानी नेक्सॉन में जो थोड़ी बहुत कंप्लेंट्स थी, रेंज बढ़ा दी गई है पर्सनली, तो वो चीज़ काफ़ी अच्छी लगी मेरे को यहाँ पे। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो हैरियर वाले ही ओ आर वी एम यहाँ पे दे दिए गए हैं थ्री सिक्सटी कैमरा के साथ। तो रियलिटी में ये ओ आर वी एम सुंदर भी लग रहे हैं, क्योंकि प्रीवियस जनरेशन जो नेक्सॉन थी उसमें जो ओ आर वी एम आते हैं ना, वो रियलिटी में अच्छे वो भी लगते थे, बट ये मोर ओवर ज़्यादा स्टाइलिश लगते हैं। तो ये वाले ओ आर वी एम आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। साइड लाइनिंग आपको जो एक थिक ब्लैक ग्लॉसी लाइनिंग या फिर जो वेरिएंट्स के कलर के हिसाब से वाइट ब्लू में चेंज होती थी, वो अब यहाँ पे भी आपको कंटिन्यूड मिलेगी। यहाँ पे इन्होंने इस वेरिएंट से, इस कलर से अगर मैं बोलूँ तो वो ब्लू कलर का जो ये यूज़ करते थे बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिक कार के अंदर, वो हटा दिया गया है। सिर्फ यहाँ पे आपको डॉट ई वी की बैजिंग ज़रूर से देखने को मिल जाएगी। साइड गेट की लुक आपको यहाँ पे ऐसी कुछ मिल जाती है। यहाँ अगर मैं बात करूँ तो आपको डोर हैंडल्स मिलते हैं, यहाँ कोई रिक्वेस्ट सेंसर्स नहीं मिलते, सिर्फ ड्राइवर साइड मिलते हैं। और डोर हैंडल भी आपको बॉडी कलर में ही दिए जाते हैं, क्रोम रोम का यूज़ यहाँ पे नहीं दिखेगा आपको। ऊपर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको रूफ रेल्स मिल जाएंगी, शार्क फिन एंटीना मिल जाएगा, सनरूफ मिल जाएगा। तो वो चीज़ क्लियरली एक अच्छे फीचर्स का इंडिकेशन गाड़ी के अंदर करती है, जो काफ़ी ही ज़्यादा अच्छी एक अट्रैक्टिव डील बन जाती है। पर्सनली गाड़ी बहुत ही ज़्यादा शानदार लगी मेरे को। अब चलते हैं सीधा एक बार इंटीरियर लुक में। इसके इंटीरियर लुक में भी आपको बहुत ज़्यादा फीचर्स इन्होंने यहाँ पे दे रखे हैं। रियलिटी में अगर आप चेकआउट करें तो ये Nexon E V का इंटीरियर है, बट लगता एक प्रीमियम गाड़ी का इंटीरियर है, क्योंकि यहाँ पे आपको टेन इंचेस की स्क्रीन दे दी है, टाटा का इल्यूमिनेशन वाला स्टीयरिंग व्हील दे दिया है। पर्सनली ये स्टीयरिंग व्हील इन्हें हर गाड़ी में डाल देना चाहिए, क्योंकि वो पुराने स्टाइल के टाटा के लोगों वाले स्टीयरिंग व्हील ना अब उतने अट्रैक्टिव नहीं लगते जितना अट्रैक्टिव ये लग रहा है। टू स्कोप स्टीयरिंग व्हील जो पर्सनली काफ़ी एक अच्छी प्रीमियमनेस कार के अंदर ऑफर कर रहा है। उससे पहले अगर मैं दिखाऊं आपको डोर पैड की लुक, तो डोर पैड आपको कुछ इसके अंदर ऐसा मिल जाता है। वही पुरानी वाली नेक्सॉन का ही डोर पैड है, यहाँ पे ऐसा कोई चेंजेस नहीं करे गए हैं। सिर्फ इसके अंदर जे बी एल का आपको सराउंड सिस्टम ज़रूर से मिल जाता है सब वूफर के साथ बूट स्पेस में, वो भी आपको मैं चेकआउट करवाऊंगा। तो ज़रूर से अगर किसी को एक ऑडियो क्वालिटी आउटपुट अच्छा चाहिए गाड़ी के अंदर और बाहर से नहीं छिड़वाना चाहता है गाड़ी को, तो पर्सनली उसके लिए काफ़ी अच्छा प्रॉफिटेबल मैं कहूँ डील रहेगी। तो पर्सनली अगर आपको एक कार चाहिए जिसके अंदर अच्छा सब ऑडियो अपग्रेड हो पहले से ही कंपनी की तरफ से, तो आप ये ले सकते हैं। बाकी इंटीरियर में बैठते हैं। इंटीरियर में बैठने से पहले मैं सीट पीछे करता हूँ। मैनुअली एडजस्टमेंट वाली सीट इसके अंदर आपको मिलती है। हाइट एडजस्टमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। वेंटिलेशन का प्रॉपर प्रोविजन यहाँ पे आपको सीटों के अंदर मिल जाता है। फ्रंट की दो सीट्स जो इसके अंदर हैं तो वो उसमें आपको यहाँ पे प्रॉपर प्रोविजन मिलता है। बाकी चलते हैं अंदर। अंदर बैठने के बाद सबसे पहले आपको कुछ ऐसा प्रॉपर इंटीरियर देखने को मिलेगा। मैं पुश स्टार्ट स्टॉप बटन से गाड़ी करता हूँ एक बार ऑन, और ये कुछ आपको इंटरफेस मिलता है टाटा मोटर्स का। मतलब रियलिटी में एक लग रहा है कि आप एक प्रॉपर, मैं कहूँ एक अपना, मैं जैसे टेस्ला कार होती है ना, बिल्कुल वैसी फील टाटा ने इसके अंदर डाल दी है। इतनी बड़ी इन्होंने पहले तो कभी दी नहीं और अचानक से इतनी बड़ी इन्होंने स्क्रीन दे दी, तो वो चीज़ काफ़ी अट्रैक्टिव लगती है। पर्सनली अगर मैं बात करूँ तो वो चीज़ काफ़ी ही ज़्यादा अच्छी लगती है। और यहाँ पे आ, मैंने इंडिकेटर एक सेकंड को हेडलाइट ऑफ करने के लिए करा, तो यहाँ पे आपको प्रॉपर मिररिंग के साथ आपको दिखेगा कि अगर आप राइट का इंडिकेटर ले रहे हैं, लेफ्ट का ले रहे हैं, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे कैमरे के साथ देखने को मिल जाएगी। तो पर्सनली ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और फ्रीक्वेंट सेकंड्स में हो गया, मतलब लैगीनेस मेरे को नहीं दिखी पर्सनली, तो वो चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। चीज़ की बात करूँ तो टाटा का इल्यूमिनेशन वाला यहाँ पे स्टीयरिंग व्हील आपको देखने को मिलता है। इसके बटन्स बहुत ज़्यादा प्रीमियम है, पियानो ब्लैक फिनिशिंग मिलती है चारों तरफ और काफ़ी एक अच्छा लुक ये ऑफर करते हैं। डी कट स्टीयरिंग व्हील आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, टू स्कोप मिलता है और साथ ही साथ काफ़ी एक प्रीमियम फीलिंग आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। एडजस्टमेंट की अगर मैं यहाँ पे बात कर ही रहा हूँ तो स्टीयरिंग व्हील एडजस्टमेंट आपको ऊपर नीचे ही मिलता है, आगे पीछे नहीं मिलता, तो वो चीज़ थोड़ा सा यहाँ पे आपको मैनेज करनी पड़ेगी। जो यहाँ पे टेन इंचज़ की यहाँ पे भी आपको जो स्क्रीन मिलती है वो प्रॉपर डिजिटल मिलती है, आप उसको चेंज भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। काफ़ी सारे यहाँ पे फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। व्यू अगर आप बटन यहाँ पे स्टीयरिंग व्हील पे दबाएंगे तो आप इसको अपने हिसाब से जो स्टीयरिंग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है आपका ड्राइवर का, तो वो आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगी। बाकी अगर मैं बात करूँ तो एयर क्वालिटी का एयर क्वालिटी इंडेक्स आपको यहाँ पे शो करेगा ये प्रॉपर। एयर प्योरिफिकेशन प्योरीफायर आपको इसके अंदर देखने को मिलता है, वो ऑन है उसका प्रॉपर ये शो करेगा। ए सी की कंट्रोलिंग यहाँ शो करेगा। जे बी एल का यहाँ पे प्रॉपर जो इन्होंने स्पीकर सिस्टम दे रखा है वो आपको यहाँ पे शो करेगा। बाकी सारी ऐप्स यहाँ पे आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएंगी। तो वो चीज़ है, मतलब रियलिटी में एक काफ़ी अच्छा मैं कहूँ सिस्टम इन्होंने यहाँ पे डाल रखा है। नीचे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आपको मिल जाएगा, जिसके अंदर मेजरली सारे पार्ट्स फेदर टच के साथ आते हैं और काफ़ी एक अच्छा यहाँ पे लुकिंग आपको ऑफर करी जाती है। यहाँ अगर आप देखें तो आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाएगा, जो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम रखा गया है एज़ कम्पेयर टू पहले की प्रीवियस जनरेशन नेक्सॉन से। तो वो चीज़ है कि आपको एक काफ़ी लग्जरी वाली फील ज़रूर से आएगी। ऑटोमेटिक पार्किंग ब्रेक मिलेगी आपको यहाँ पे ऑटो होल्ड के फीचर के साथ। सिटी ड्राइव, इको मोड्स आपको यहाँ पे मिलेंगे, स्पोर्ट्स मोड, वायरलेस चार्जिंग आपको यहाँ पे ऑफर करी जाती है। यहाँ पे बात करूँ तो आपको आर्मरेस्ट के नीचे थोड़ी सी यूटिलिटी स्पेस भी मिल जाती है, तो डिसेंट इनफ स्पेस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। लंबर सपोर्ट की अगर थाई सपोर्ट की यहाँ पे मैं बात करूँ तो रियलिटी में वो भी बहुत ज़्यादा शानदार आपको मिल जाता है। कंफर्टेबल सीट है, लेदर अपॉल्स्ट्री है, आपको कोई भी चेंज नहीं करवानी पड़ेगी आफ्टर मार्केट जाकर। तो यहाँ पे भी आपको एक टेक्सचराइज प्लास्टिक मिलता है, लेदराइट ट्रीटमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। ए सी वेंट्स भी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फील होते हैं रियलिटी में, तो मतलब एक काफ़ी अच्छी थिक और अच्छी फीलिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। नेक्सॉन की तरह ही पहले वाली ये प्रॉपर खुल जाता है, काफ़ी अच्छी आपको यहाँ पे स्पेस मिलती है, प्रॉपर हेलोजन इसके अंदर लाइटनिंग मिलती है, दो कप होल्डर, एक पेन की आपको जगह मिलती है।
यहाँ पे आपको कुछ जगह मिल जाती है और काफ़ी ही अच्छी डुअल स्पेस में आपको यहाँ पे स्पेस स्टोरेज मिल जाती है। छः एयरबैग का प्रोविजन यहाँ पे कर रखा है इन्होंने, तो वो चीज़ यहाँ पे बहुत अच्छी है। ऊपर अगर मैं बात करूँ तो एज यूजुअल इंडियंस की पहली पसंद सनरूफ डाल रखी है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ एस ओ एस और वार्निंग अलर्ट्स की कुछ कॉल्स यहाँ पे आपको दे रखे हैं, वाइट लाइटिंग आपको यहाँ पे दे रखी है। यहाँ पे बात करूँ तो automatic I R V M आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो रियलिटी में फीचर लोडेड कार है भाई ये, और जितने फीचर्स मैं गिनवा दूँ उतना कम है, वीडियो लेंदी होती जाएगी। पर्सनली अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो शोरूम पे एक बार विजिट करो, गाड़ी की टेस्ट ड्राइव लो, गाड़ी को एक बार खुद से देखो, तब आपको पता चलेगा। ड्राइविंग सीट काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, डेड पेडल आपको नीचे मिल जाता है, ब्रेक पेडल्स और एक्सीलेटर पेडल में काफ़ी अच्छा गैप रखा गया है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो आपको यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, एक यू एस बी सॉकेट और टाइप सी पोर्ट मिल जाता है पैंतालीस वॉट का। तो इससे अच्छी चीज़ हो क्या सकती है। Hill descent control, E S P, सब कुछ आपको इसके अंदर मिल जाता है, जो कि मैं कहूँ ना रियलिटी में जो फीचर्स आप गिनोगे बोलोगे मुँह से वो इसके अंदर होंगे लगभग, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। फ्रंट से लुक यहाँ पे आपको कुछ ऐसा ही इसके अंदर ऑफर करा जाता है। चलते हैं रेयर स्पेस में, देखते हैं रेयर स्पेस में क्या आपको कंफर्ट मिलता है और साथ ही साथ बूट स्पेस कैसी आपको यहाँ पे ऑफर करी जाती है। बैक डोर की अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो आगे की तरफ पीछे वाला डोर भी सेम ही है, सिर्फ पावर विंडो कंट्रोलिंग मिलती है। वाइट कलर का आपको लेदराइट फिनिशिंग मिलती है, जे बी एल का यहाँ पे स्पीकर मिल जाता है ट्विटर के साथ, तो वो चीज़ है। बाकी पीछे है कमाल, यहाँ पे आपको मिलती है फिफ्टी फिफ्टी रेशियो में आपको प्रॉपर सीट्स मिलती हैं, मतलब आप इसको फोल्ड भी कर सकते हैं, सिक्सटी फोर्टी रेशियो जिसे हम कहते हैं। और बीच में आपको एक बहुत ही कंफर्टेबल आर्मरेस्ट का प्रोविजन यहाँ पे आपको किया जाता है। लेदराइट अपॉल्स्ट्री में सीटिंग मिलती है। एक बार आप खुद चेकआउट करो कितना ही ज़्यादा ये कंफर्टेबल सीट्स हैं। रियलिटी में एक टाइप की सोफ़ा सीट्स यहाँ पे डाल दी गई हैं और पर्सनली ये चीज़ मेरे को नेक्सॉन के अंदर काफ़ी पसंद आई। रेयर में आपको यहाँ पे ए सी वेंट्स मिल जाते हैं, टाइप सी का आपको यहाँ पे डायरेक्ट फिटमेंट में पोर्ट मिलता है पैंतालीस वॉट का, जो काफ़ी ही अच्छी है चीज़ है मेरे हिसाब से। यहाँ पे आपको बिल्कुल फ्लैट बेड मिलता है ई वी होने के बाद भी, क्योंकि इसकी जो बैटरीज हैं वो सेंटर में नीचे की तरफ हैं और मोटर जो है वो आगे की तरफ है। उसके बाद भी कोई हम्प यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता और ओपनिंग भी काफ़ी अच्छी है गेट की कि आप ईजी इन एंड आउट यहाँ पे कर सकते हैं। पीछे की स्पेस की बात तो यहाँ हो गई है। और अगर मैं बात करूँ अब पीछे की लुकिंग की, तो सबसे पहले मैं आपको इसका वही एक बार ऑन करके हेडलाइट्स दिखाता हूँ आपको। तो कुछ ऐसा लुक आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा इसकी हेडलाइट का और टेल लाइट का। हेडलाइट का तो मैंने आपको दिखा दिया। टेल लाइट की अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो ये प्रॉपर जॉइन करती है और एक काफ़ी फ्यूचरिस्टिक लुक ई वी के अंदर बेसिकली ज़्यादा देती है, तो वो चीज़ क्लियरली आपको यहाँ पे शो हो जाती है। टाटा का यहाँ पे लोगो मिलता है, डिफॉगर मिलता है, वाइपर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं इसके अंदर, काफ़ी छुपी हुई जगह में दिए हैं। पर्सनली अगर मैं बात करूँ, दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, कैमरे का प्रोविजन यहाँ पे आपको कर दिया जाता है। Nexon डॉट ईवी की बैजिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। यहाँ से अगर मैं इसको खोलूँगा तो ये प्रॉपर इसका जो बूट है तीन सौ लीटर का, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो वो काफ़ी ही ज़्यादा अच्छा बूट स्पेस है, चार से पाँच लगेज ये आराम से कैरी कर लेगा। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो आपको जे बी एल का सराउंड सिस्टम जो मिल रहा था इसके अंदर, उसका सब वूफर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। एक आपको बूट लैंप मिल जाता है और थ्री और थ्री टू थ्री रेशियो के आपको चार यहाँ पे आपको लगेज ग्रॉसरी हुक मिल जाते हैं। यहाँ मैं अगर बात करूँ तो आपको यहाँ पे भी इन्होंने एक पर्टिकुलरली पोर्ट दे रखा है बैटरी से रिलेटेड, तो वो चीज़ यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाती है। स्टेपनी व्हील की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो वही दो सौ पंद्रह साठ आर सोलह का स्टील व्हील यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। चार्जर यहाँ पे साठ सेवन वाट्स का, सेवन पॉइंट टू what का आपको किलो वाट का यहाँ पे चार्जर देखने को मिल जाएगा, तो जो काफ़ी जल्दी चार्ज करता है, छः घंटे में लॉन्ग रेंज वाली को और साढ़े चार घंटे में शॉर्ट जो मीडियम रेंज है इनकी उसको। तो रियलिटी में मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। अगर आपको एक ईवी में स्विच होना है तो टाटा नेक्सॉन आ चुकी है आपके घर आने के लिए और काफ़ी ही ज़्यादा बढ़िया गाड़ी है ये अपने प्राइस पॉइंट में, अपने सेगमेंट में। क्यों और नेक्सॉन को अगर आप प्लान कर रहे हैं लेने के लिए तो मेरे हिसाब से ईवी में आप जा सकते हैं। और अब तो इसकी रेंज भी बढ़ गई है और साथ ही साथ चार्जिंग टाइम पीरियड जो है अब आपको बहुत पूरी पूरी रात चार्ज नहीं करना पड़ेगा, आपकी गाड़ी छप्पन मिनट में चार्ज हो जाएगी अगर आप एक फास्ट चार्जिंग जगह पे जाते हैं। और घर में भी चार्ज करते हैं तो छः घंटे से लेके चार घंटे के बीच में आपका ये चार्जिंग पीरियड रहता है। वो तो टेन परसेंट के हिसाब से दिखाया है, बहुत कम ही लोग टेन परसेंट से चार्ज करेंगे, मोस्टली लोग फिफ्टी, थर्टी, फोर्टी के परसेंट रेशियो से चार्ज करेंगे, तो और जल्दी चार्ज हो जाएगी गाड़ी, एक पर्टिकुलर रेंज पकड़ लेगी जिससे आप गाड़ी को लेके ए पॉइंट से बी पॉइंट जा सकते हैं। तो इस इसी का तो इस वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ मिलता रहूँगा। टिल then इस वीडियो को देखने के लिए thank you so much.